नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome to magnet brains. मैं हूं आपका maths mentor Rahul and my dear students, good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session. और जैसा कि आप मेरे पीछे लगी हुई स्क्रीन में देख सकते हैं, ये है हमारा DPQ सॉल्यूशन सेशन, जहां पे हम आपको देते हैं DPQ शीट्स के समस्या के समाधान। क्योंकि समस्याएं तो आपके जीवन में बहुत हैं, समाधान थोड़े कम हैं, तो हम उस समाधानों में थोड़ा कंट्रीब्यूट करने का प्रयास करते हैं। DPQ वन के सॉल्यूशन आपको दे दिए हैं, कॉन्सेप्ट भी पढ़ा दिए हैं। यदि आप इनमें से कोई भी सेशन आप मिस कर रहे हैं तो प्लीज रेगुलरली पढ़ाई करें, because NTSE में दो ही चीजें चाहिए, एक है रोज की पढ़ाई और दूसरा है रोज की प्रैक्टिस। तो अगर आप इन दोनों में से किसी भी चीज में चूकेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी नीचे जा सकती है, जिसकी हम लोग कभी भी एक्सपेक्टेशन नहीं करते, हम लोग कभी भी कामना नहीं करते हैं। आज का जो हमारा सेशन है वो बेसिकली पूरा होगा हमारे DPQ शीट 2 के डिस्कशन के बारे में कि इसमें कैसे सवाल थे, कैसे उन्हें अप्रोच करना है, क्या उनका जवाब होना चाहिए और किस तरीके से हम पूरी प्रैक्टिस करेंगे आगे ntse के लिए। चलिए सबसे पहले शुरू करेंगे हम एक पेन टेस्ट के साथ, जिसमें आपको बताना है क्या यह दिख रहा पेन, ये काले रंग का पेन आपकी स्क्रीन पे लाल रंग का दिख रहा है। जी हाँ सर, बिल्कुल, ये हो गई स्क्रीन साफ और हम शुरू करेंगे हमारा सिलसिला। पहला सवाल है हमारा बेहद ही आसान लेकिन एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जो कि आपको कक्षा आठवीं में आता है, तो थोड़ा रिवीजन यहाँ पे कराने का प्रयास है हमारा। क्या बोल रहा है आपसे क्वेश्चन में कि महेश नामक एक व्यक्ति ने एक लेदर का कोट लिया, बधाई हो, हो सकता है किसी शादी वादी में जाना हो, वैसे ही आजकल सीजन चल रहा है, ठीक है। उन्होंने लिया था नौ सौ रुपए का, लाइक कॉस्टिंग थी उसकी नौ सौ रुपए, अर्थात दुकान के मालिक ने कहा यह नौ सौ रुपए का है, ठीक है, एट रुपीज नाइन नाइनटी। तो मतलब दुकान के मालिक ने जब नौ सौ रुपए का है तो फिर काहे नब्बे रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ गए? What was the reason? Reason देखो आगे लिखा है कि after paying the VAT. Obvious सी बात है, जब आप बात करते हैं किसी दुकान पे तो आप टैक्स के बारे में बात नहीं करते, क्योंकि आपको पता है कि वो तो लगना ही है। तो जब आप वार्तालाप करते हैं कि यह पर्टिकुलर चीज या ये पर्टिकुलर कपड़ा कितने का है, तो आप अक्सर उसमें टैक्स को नहीं काउंट करते हैं। आप टैक्स कब देखते हैं? सबसे लास्ट में जब आप बिल पे करेंगे कि इतना टैक्स लग रहा है, क्योंकि वो क्योंकि वो दुकानदार का नहीं, वो तो हमारा जिम्मेदारी है, सरकार के पक्ष में जाता है वो। तो अब आपको बताना क्या, आपको बताना है calculate the rate of VAT charge on the coat, मतलब कितना परसेंट वैट आप कैलकुलेट कर रहे हैं कोट पे, ये आपको बताना है। तो भाई पहले हम लिख रहे थे यहाँ पे मान लीजिए सेलिंग प्राइस कितनी, नौ सौ रुपए, ठीक है। यहां लिख रहा हूं मैं BA which is bill amount कितना है, नौ सौ नब्बे रुपए, ठीक है। टैक्स कितना है पहले हम वो पता लगा लेते हैं। सर टैक्स निकालने के लिए जो भी बिल अमाउंट आया, मतलब बिल में जो लिखा आया उसमें से जो सेलिंग प्राइस जिसपे बात पक्की हुई थी वो माइनस करेंगे तो हमें टैक्स का अमाउंट मिल जाएगा, ठीक है। ये हो गया नौ सौ नब्बे रुपए में से माइनस नौ सौ, तो बचा कितना, नब्बे रुपए का आपका टैक्स अमाउंट है। चलिए अब आपसे ये पूछना चाह रहा है कि भाई कितना परसेंट, तो भाई टैक्स का परसेंट कितना है वो आपको बताना है।
सर नब्बे रुपए टैक्स लिया तो नब्बे हो जाएगा न्यूमरेटर। किस पे कैलकुलेट करेंगे, सेलिंग प्राइस या बिल अमाउंट पे? सर बिल अमाउंट तो टैक्स जोड़ने के बाद आया, मतलब इस धरती पे पहले सेलिंग प्राइस आया, फिर टैक्स आया, फिर बिलिंग अमाउंट आया। तो बिलिंग अमाउंट पे कैसे कैलकुलेट करेंगे जब वो आया ही बाद में है? तो जो पहले आया, जहां से पूरी कहानी शुरू हुई थी सेलिंग प्राइस, उस पे आप कैलकुलेट करेंगे कुछ इस प्रकार। शून्य से शून्य कैंसिल, नाइन वन जा, यहां पे भी नाइन वन जा, तो आपका आंसर आएगा टेन, अर्थात दस परसेंट टैक्स होना चाहिए। क्या आपको ये समझ में आया? एक बहुत ही आसान सवाल, एक क्विक रिवीजन हो गया कक्षा आठवीं के कॉन्सेप्ट्स का। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब सवाल क्रमांक दो है आपका, the compound interest on rupees five thousand, पांच हजार रुपए पे कितना कंपाउंड इंटरेस्ट होगा ये बताना है। सर बहुत आसान है, ठीक है। कितने के लिए सर? छह महीने की कहानी बतानी है। इंटरेस्ट रेट है छह परसेंट, कंपाउंडेड क्वार्टरली। तो यहां पे आप गलती करने के सबसे ज्यादा चांसेस कर सकते हैं कि आपने ये नहीं देखा कि कंपाउंडेड एनुअली है, सेमी एनुअली है, मंथली है या क्वार्टरली है, और बिना सोचे समझे सीधा का सीधा अगर आपने फॉर्मूला लगा दिया तो फिर गलती होने के चांसेस हो सकते हैं। इसलिए आपसे निवेदन है कृपया सवाल पढ़ें, देखें उसमें किस चीज पे ज्यादा फोकस करना है। तो भैया क्वार्टरली वर्ड पे काफी ज्यादा फोकस रहेगा। चलिए प्रिंसिपल कितना हो जाएगा सर जी? पांच हजार, ठीक है। अब बताओ मुझे टाइम कितना होगा? सर टाइम हो जाएगा छह महीने, अर्थात आधा साल, हाफ ईयर, ठीक है। उसके बाद फिर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है सर? रेट ऑफ इंटरेस्ट है छह परसेंट। अब देखिए ये हो गया एक तरीके से सॉल्व करना जिसमें आपका फॉर्मूला हो जाता है कि भाई amount equals to P into one plus R upon four hundred, ठीक है, एंड यहां पे आ जाएगा फोर एन। ये किस मेथड से सर? ये है डायरेक्ट फॉर्मूला, किस चीज के लिए? अमाउंट निकालने के लिए when interest is compounded quarterly, ठीक है। एक दूसरा तरीका जो हमारे पास है वो क्या कहता है कि आप फॉर्मूला तो जो ओरिजिनल है वही लगाइए, लेकिन चीजों को एडजस्ट कर दीजिए। कैसे भाई? आप प्रिंसिपल तो उतना ही रहेगा पांच हजार, जो टाइम है वो है छह महीने, ठीक है। अब जरा खुद सोच के बताओ छह महीने में कितने क्वार्टर आएंगे? सर छह महीने में दो क्वार्टर, तो मतलब क्वार्टरली जब आप लगाएंगे तो दो बार लगाना पड़ेगा, तो टी की वैल्यू हो जाएगी टू। रेट ऑफ इंटरेस्ट है सिक्स परसेंट पर एनम, अर्थात पूरे साल का छह परसेंट है, लेकिन आप तो इंटरेस्ट केवल क्वार्टरली लगा रहे हैं तो सिक्स बाय फोर परसेंट होना चाहिए। अब यहां पे आप डायरेक्टली फॉर्मूला भी लगा सकते हैं कि amount equals to P into one plus R upon hundred whole power N, आपके वैल्यू सेम ही आएगी, ठीक है। चलिए यहां पे हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा पांच हजार इंटू यहाँ पे कितना होगा? वन प्लस आर की जगह पे six upon four hundred and whole to the power four into one by two, है ना, क्योंकि टाइम कितना है वन बाय टू, ईयर्स में काउंट कर रहे हैं हम। ये टू से फोर कैंसिल, टू यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा थ्री जा, यहाँ पे हो जाएगा टू टू जा फोर, तो दो सौ, ठीक है, तो ये हो जाएगा पांच हजार इंटू यहाँ पे 200 प्लस तीन, तो आपका एलसीएम हो जाएगा 203 अपॉन 200, क्योंकि पावर टू है इसलिए दो बार लिख देंगे 203 अपॉन 200। चलिए अब जो जिससे कैंसिल हो रहा है उसे कैंसिल करने में भलाई है, तो शून्य से शून्य कैंसिल, शून्य से शून्य कैंसिल, और कौन कैंसिल हो रहा है सर? यहाँ पे भी ये शून्य और ये शून्य कैंसिल, बिल्कुल ठीक। इसके अलावा आप क्या कैंसिल करेंगे सर? ये फाइव और वो ट्वेंटी हो जाएगा, तो फाइव वन जा फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो आपको मिलेगा कुल मिला के दो सौ तीन इंटू दो सौ तीन होल डिवाइड बाय एट। इसको जब आप सॉल्व करेंगे आपका आंसर आएगा five one five one point something, ठीक है, पॉइंट टू या थ्री ऐसा कुछ आता है, ठीक है। अगर आप इससे भी करेंगे तब की आपका आंसर सेम ही आएगा। अब देखो अमाउंट है five one five one point two three, ठीक है, तो आपका इंटरेस्ट कितना होगा सर? इंटरेस्ट होता है हमेशा जो भी आपका अमाउंट है उसमें से माइनस कर देंगे आप आपका एक्चुअल प्रिंसिपल, तो आपका आंसर आएगा 151.2 समथिंग। राउंड ऑफ करके ऑप्शन में अगर 152 दिया है तो उसे आप मार्क कर सकते हैं। 150 को नहीं करेंगे क्योंकि वो बहुत दूर हो जाएगा, तो मतलब दो वैल्यूज का डिफरेंस है। 152 राउंड ऑफ करने पे सही वैल्यू दे रहा है। चलिए एक बार कंप्यूटर जिसे वेरीफाई करते हैं, उनका जवाब भी आ रहा है ऑप्शन सी। हम इसको करेंगे मार्क और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अच्छा, जो दूसरा मेथड था यहाँ पे, उसमें भी आप वैल्यूज पुट करके ये वाली अपना आंसर निकालेंगे तो आपका आंसर सेम ही आना चाहिए। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन क्लियर। अगला प्रश्न है हमारा सवाल क्रमांक तीन है, the simple interest on a sum of money will be 600 after 10 years. ठीक है, देखो क्या बोल रहा है, आपका जो इंटरेस्ट है simple interest वो कितना है सर? वो हो जाएगा 600 और कितने टाइम में सर? टाइम हो जाएगा 10। तो अगर मैं simple interest का फॉर्मूला यूज करके इसको थोड़ा अपने टर्म्स में लाने का प्रयास करूं तो भाई simple interest का फॉर्मूला है P into R into T upon hundred. ठीक है, तो यहां पे 600 into is equals to 600 is equals to, देखते हैं हमें क्या मिलता है यहां से, P into R into T की वैल्यू है, टाइम है 10 और ये नीचे डिवाइड बाय 100, शून्य से शून्य कैंसिल, आपको मिलेगा 6000। वैल्यू है किसकी? Principal into rate of interest की। ठीक है, ये हमारा पहले प्रश्न से, लाइक पहले पार्ट से ये हमें रिजल्ट मिला। अब जरा दूसरे पार्ट की बात करते हैं।
ठीक है। If the principal tripled after five years, ठीक है, पाँच साल तक प्रिंसिपल उतना ही है, ठीक है, तो फॉर फाइव इयर्स क्या आप मुझे बता सकते हैं इंटरेस्ट कितना होगा फाइव इयर्स के लिए? सर अगर छह सौ रुपए दस साल का इंटरेस्ट है, simple interest कैसा होता है? बराबर बराबर हर हर साल फिक्स ही रहता है। तो छह सौ रुपए कितने साल का है? दस साल का है। तो एक साल का कितना बराबर बांटोगे तो डिवाइड बाय टेन मतलब साठ, पाँच साल का कितना सा सिक्स फाइव हो जाएगा थर्टी, तो पाँच साल के लिए आपका इंटरेस्ट है तीन सौ रुपए। अब बचे हुए पाँच साल में क्या हो रहा है, आपका प्रिंसिपल हो रहा है तीन गुना, ठीक है। तो फॉर नेक्स्ट फाइव इयर्स आप निकालेंगे कि आपका इंटरेस्ट कितना होना चाहिए। फॉर नेक्स्ट फाइव इयर्स क्या हो जाएगा simple interest? सर प्रिंसिपल हो जाएगा तीन गुना मतलब थ्री पी, पहले कितना था, पहले केवल प्री था, अब तीन गुना हो गया तो three P. Rate of interest तो उतना ही रहेगा, टाइम रहेगा पाँच साल, क्योंकि आपने दस साल का जो आपका अंतराल था उसे दो सालों दो बार पार्ट्स में बांट दिया, पाँच पाँच अलग, और नीचे आ जाएगा यहाँ पे सौ। अब ये पाँच और ये कैंसिल होके फाइव टू टेन, ये तो हो गया। तो simple interest कितना सर, थ्री इंटू, देखो पी इंटू आर को मैं साथ में पी आर लिख रहा हूं, नीचे डिवाइड बाय ट्वेंटी, क्योंकि पी आर की वैल्यू है मेरे पास कितनी, छह हजार। तो simple interest कितना होगा सर, थ्री इंटू छह हजार अपॉन ट्वेंटी, शून्य से शून्य कैंसिल, टू थ्री जा सिक्स, तो जाएगा simple interest कितना, थ्री थ्री से नाइन, मतलब नौ सौ रुपए होगा आपका simple interest. कब, दस साल के बाद। कब, जब आपने आपके प्रिंसिपल को ट्रिपल कर दिया आफ्टर फाइव इयर्स, ठीक है। तो पहले तीन साल का तीन सौ रुपए और बाद के तीन लाइक पाँच साल का नौ सौ रुपए, तो तीन सौ और पाँच सौ नौ सौ जोड़ने पे आ जाएगा बारह सौ रुपए। क्या आपको ये समझ में आया? क्या किया हमने सवाल में? हमने सवाल में बेसिकली इंटरेस्ट का फंडा यूज करके ही पूरे सवाल को सॉल्व किया। बस खाली जैसा लिखा था वैसा करते गए कि पहले वाला जो हमारा केस था उसको हमने इवैल्यूएट किया जितना हम कर सकते थे। दूसरे वाले में पांच पांच साल के हमने दो वो बनाए पीरियड, क्योंकि सवाल में दिया था पहले पांच साल में कुछ और है प्रिंसिपल, दूसरे पांच साल में कुछ और है। तो ऐसा करने पे हमारा सॉल्व करने पे जवाब आ रहा है बारह सौ। एक बार कंप्यूटर जी से वेरीफाई कर लेंगे, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन सी ट्वेल्व हंड्रेड। तो इस पे बनाएंगे आप गोला इन द ओएमआर शीट और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। चलिए सवाल क्रमांक चार, The simple interest on rupees ten for four months at a rate of three paisa per rupee per month is, ठीक है। चलो इंटरेस्ट रेट कितना, इंटरेस्ट कितना मिल रहा है आपको? सर इंटरेस्ट मिल रहा है तीन पैसे पर रुपी, वन रुपी पे, ठीक है, एक महीने के लिए।
तो क्या आप मुझे बताएँगे कि दस रुपए पे कितना इंटरेस्ट मिलेगा एक महीने के लिए? सर जब रुपए करेंगे आप दस तो आपका इंटरेस्ट हो जाएगा तीस पैसे, क्योंकि इंटू टेन कर देंगे आप तो तीस पैसे मिल रहे हैं दस रुपए पे, ठीक है। कितने महीने के लिए सर? टाइम अभी भी आपने एक ही मंथ रखा है, तो बेसिकली यहाँ हमने रुपीस में मल्टीप्लाई बाय टेन किया तो ये भी मल्टीप्लाई बाय टेन हो गया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे सर, दस एक रुपए तीन पैसे और एक महीना था, अगर हम इसको वो वर्क टाइम वाले फॉर्मेट में लाके रखें तो एक रुपए तीन पैसे एक महीना, ठीक है, एक मंथ, दस रुपए तीस पैसे और एक मंथ। अब दस रुपए तो कांस्टेंट है, यहाँ पे महीनों की संख्या हो जाएगी चार, तो इंटरेस्ट भी बढ़ के हो जाएगा 120 पैसे और ये हो जाएगा चार महीने, ठीक है। तो बेसिकली आपने तीनों वैल्यूज को लिखा, जिसको जब चेंज करना था, जिसको कांस्टेंट रखना था उसको कांस्टेंट रखा और फिर सॉल्व करके निकाला 120 पैसे, जिसको हम गणित की भाषा में एक रुपए बीस पैसे भी कह सकते हैं। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर। कहीं कोई शंका मन में? नो सर। चलिए हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर, लेकिन उससे पहले आंसर वेरीफाई कर लेते हैं। ऑप्शन ए एक रुपए बीस पैसे, ठीक है। स्क्रीन करेंगे हम क्लियर अब और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक पांच, the difference between simple interest and compound interest on बारह सौ रुपीज, ठीक है। तो आपको बोल रहा है कि भाई प्रिंसिपल कितना है सर, प्रिंसिपल की वैल्यू है ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद आपसे बोला जा रहा है कि एक साल के लिए टेन परसेंट पर एनम, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है सर, रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट, ठीक है, पर एनम। और आपका जो रेकन्ड हाफ ईयरली अर्थात इंटरेस्ट कब लग रहा है, हर आधे साल में लग रहा है, ठीक है। तो टाइम कितना है आपका सर, टाइम हो जाएगा यहां पे, अब देखो क्योंकि simple interest है तो उसमें छह महीने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, आपका टाइम तो वन ही रहेगा, क्योंकि भाई simple interest में चीजें सेम ही रहती हैं चाहे कितना भी समय हो जाए। साल कितना है एक ही है, भले हाफ ईयरली है पर simple interest में उसका कुछ फर्क नहीं पड़ता। हाफ ईयरली का आप करेंगे तो भी आपका आंसर सेम ही आएगा, बिकॉज टाइम आपका हो जाएगा एक साल, ठीक है। चलिए अब तो प्रिंसिपल है बारह सौ, आपका रेट है टेन परसेंट, टाइम हो गया वन होल डिवाइड बाय हंड्रेड, हमें पता है आंसर कितना आएगा, एक सौ बीस रुपए आएगा आपका एस आई, ठीक है। अब चलिए बात करते हैं हम इसके कंपाउंड इंटरेस्ट की, उसमें क्या होगा सर, कंपाउंड इंटरेस्ट में प्रिंसिपल रहेगा वही ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद फिर आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहेगा सर, रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा फाइव परसेंट, क्योंकि दस परसेंट है पूरे साल का, आप लगा रहे हैं हाफ ईयरली तो आधे आधे साल का लगेगा, तो इसलिए पांच परसेंट, ठीक है। और उसके बाद फिर आपका टाइम कितना हो जाएगा सर, एक साल में आते हैं दो छह महीने, तो टाइम हो जाएगा टू। चलिए अब हम निकालते हैं हमारा amount which is P into one plus R upon hundred whole power N.
वैल्यूज पता है, रखते जाइए। 1200 यहाँ हो जाएगा कितना सर, यहाँ हो जाएगा 100 प्लस आर की जगह पे है 5 और नीचे है यहाँ पे होल डिवाइड बाय 100। मैंने एलसीएम भी ले लिया और एडिशन भी यहाँ पे कर दिया, तो ये हो जाएगा 1200 into one zero five into one zero five whole divide by hundred into hundred, है ना। स्क्वायर करेंगे तो मतलब एक ही वैल्यू दो बार मल्टीप्लाई होगी। जीरो से जीरो अगर कैंसिल हो रहा है तो कर दीजिए। 105 का जब आप स्क्वायर निकालेंगे तो कैसे करेंगे सर, पीछे आ जाएगा लाइक 105 का जब भी हम स्क्वायर निकालेंगे पीछे आएगा 25 बिकॉज 5 का स्क्वायर और आगे वाले में प्लस वन करके इंटू, तो 11025, ठीक है। इसमें करेंगे into twelve then divide by hundred, तो इंटू 12 करने पे हमें मिलेगा फाइव टू ज़ा टेन जीरो या वन ऊपर टू टू ज़ा फोर वन फाइव एंड देन कुछ कैरी नहीं है, टू जीरो जीरो तो यहाँ पे जीरो टू वन ज़ा टू टू वन ज़ा टू, नीचे आएगा यहाँ पे, यहाँ पे one one zero two five. इनको जब आप ऐड करेंगे जीरो पांच और पांच दस, दो और एक तीन और ये दो और यहाँ पे one three two three double zero divide by hundred करेंगे तो दो जीरो कैंसिल, आपका आंसर आएगा वन थ्री टू थ्री। ये है आपका फाइनल अमाउंट। तो इंटरेस्ट कितना होगा सर, इसमें से आप माइनस कर देंगे एक्चुअल हमारा प्रिंसिपल, तो इंटरेस्ट आएगा एक सौ तेईस रुपए। यहां इंटरेस्ट कितना 120, वहां कितना 123, तीन रुपए एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिल रहा है आपको कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो इसलिए आपका ऑप्शन भी तीन रुपए सही उत्तर होगा। एक बार हम कंप्यूटर जी से आग्रह करेंगे हमारा आंसर वेरीफाई करने के लिए। कंप्यूटर जी का भी आंसर आ रहा है ऑप्शन बी, मतलब हमने इसको सही सॉल्व किया है। <clears throat> सॉरी, चलिए क्लियर हो गया क्या करना था आपको, simple interest कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों लगा के सॉल्व करना था, आपने दोनों लगा के आंसर निकाला और दोनों के गैप का आपको फाइनल आंसर मिला फिर कितना, थ्री रुपीज। चलिए आसान था प्रश्न। सवाल क्रमांक छह, अच्छा सवाल है, काफी लॉजिकल रीजनिंग वाला क्वेश्चन है कि a man bought a number of clips at rupees three for rupee. मतलब क्या हुआ, मतलब सर उन्होंने एक रुपए की तीन क्लिप ली, एक रुपए की तीन क्लिप, ठीक है, और वहां पे उन्होंने एक दूसरी टाइप की क्लिप ली जो कि एक रुपए की दो आती है, ठीक है। चलिए अब आपको बताना है कि at what price per dozen should he sell them to to make a profit of twenty percent. Dozen में कितने होते हैं सर, डजन में होते हैं बारह पीस, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में कुछ कनेक्शन बैठ रहा है, ठीक है। मान लो इन्होंने छह पीस इसके लिए और छह ही पीस इसके लिए, ठीक है, क्योंकि भाई दोनों जो है वो छह से डिविजिबल है और ये छह बारह से भी डिविजिबल है, तो कनेक्शन बन जाता है, इसीलिए हमने यहाँ पे कनेक्शन बनाया है। तो भैया यहाँ पे ये वाली क्लिप के कितने पैसे लगे उनके सर, ये वाली क्लिप उनने दो रुपए की ली होंगी, तभी तो थ्री टू जा सिक्स आएगा, तो ये दो रुपए इसके, ठीक है। ये वाली क्लिप उनने तीन रुपए की ली होंगी क्योंकि तभी उनको छह पीस मिलेंगे, तो तीन रुपए इसके। तो कुल मिला के उन्होंने पांच रुपए में कितनी क्लिप ली है बारह क्लिप्स। क्या आपको यह समझ में आया? सर एक बार दोबारा देखो, तीन क्लिप आ रही थी एक रुपए की, ठीक है, और वहां पे दो क्लिप आ रही थी एक रुपए की। अब क्योंकि मुझे दोनों को साथ में डील करना है तो मैंने तय कर लिया कि भाई उन्होंने छह छह क्लिप ली है दोनों की, बिकॉज दोनों की सेम ही नंबर ऑफ क्लिप्स ली गई हैं, तो इनकी भी छह क्लिप, इनकी भी छह क्लिप, ठीक है। अब अगर छह क्लिप है तीन रुपए वाली, तीन वाली, तो आपकी कितने रुपए का खर्चा हो गया? दो रुपए खर्चा हो गया। यहां पर छह क्लिप है, कितनी वाली? एक रुपए की दो वाली, तो कितने रुपए खर्चा हो गया? तीन रुपए। कुल मिला के आपने बारह क्लिप कितने में ली? पांच रुपए में। अब आपको निकालना क्या है? अब आपको निकालना है कि बारह क्लिप कितने में बेची जाए कि भैया आपको बीस परसेंट प्रॉफिट हो, ठीक है। प्रॉफिट परसेंट निकालने का फॉर्मूला है भाई प्रॉफिट अपॉन कितना, कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड होता है आपका प्रॉफिट परसेंट। तो प्रॉफिट परसेंट कितना है? ट्वेंटी परसेंट, तो जिसको आप ट्वेंटी भी लिख सकते हैं। चलिए अब यहां पे आप देख रहे हैं क्या, तो भाई प्रॉफिट आपका पी, ये हो जाएगा आपका पांच और ये हो जाएगा यहां पे सौ, ठीक है, इज इक्वल टू ट्वेंटी। और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये फाइव और ये हो जाएगा ट्वेंटी, तो P की वैल्यू आएगी ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी अर्थात एक रुपए। कितनी? एक रुपए। मतलब प्रॉफिट कितना होना चाहिए सर? कॉस्ट प्राइस थी पांच रुपए, प्रॉफिट निकल रहा है हमारा एक रुपए, बीस परसेंट अगर हम ले रहे तो, तो सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी हमारी? सेलिंग प्राइस हो जाएगी सर छह रुपए। कितनी रुपए हो गई सेलिंग प्राइस? छह रुपए। और ये सब बारह ही क्वांटिटी के बारे में है, तो हमें क्वांटिटी भी एडजस्ट करने की जरूरत नहीं है। क्या किया हमने? हमने प्रॉफिट परसेंटेज की मदद से प्रॉफिट निकाला, उसके बाद फिर सेलिंग प्राइस निकाला। यहां पे ट्रिक क्या था? ट्रिक ये था कि तीन for rupee and two for rupee को कैसे डील करना है। सिंपल है भाई, देखो क्योंकि आपको दोनों से डील करना है तो ऐसा नंबर लो जो कि दोनों की जान पहचान का हो। अब एक को ले लिया आपने आठ, दूसरे को ले लिया सात, जान पहचान नहीं है, डिवीजन नहीं हो पाएगा। पर ऐसे केसेस में जब आप ऐसे नंबर्स लेंगे जो कि दोनों से डिविजिबल है तो आपका काम आसान हो जाता है। चलिए स्क्रीन क्लियर करने से पहले एक बार आंसर चेक कर लेंगे। ऑप्शन सी सही होना चाहिए, जी हाँ बिल्कुल सही है। तो हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। अब सवाल क्रमांक सात है हमारा कि the true discount on a bill due nine months hence at rupees sixteen percent per annum is one ninety nine, the amount of the bill. अब देखो यहाँ पे कहानी ये है कि मान लीजिए आपको एक बिल चुकाना है, ठीक है। अब वो बिल जितने भी रुपए का था वो नौ महीने बाद चुकाया जाना है, लेकिन आप क्योंकि उसको नौ महीने पहले चुका रहे हैं आपको सोलह परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जो कि एक सौ एटी नाइन रुपीस का है। क्या आपको ये समझ में आया क्या हो रहा है कहानी में? सर कहानी में ये हो रहा है कि मुझे किसी को पैसे देने थे, ठीक है, और हमारे बीच में बात हो गई थी पहले ही कि आज से नौ महीने बाद बिल दिया जाएगा, ठीक है, परंतु किंतु मेरे पास पैसे आ गए कहीं से, ठीक है, और मैंने बोला कि अब पैसे आ गए हैं, देना है सामने वाले को तो दे ही देते हैं।
सामने वाला इस बात से खुश हो गया, उसने क्या कहा, ठीक है क्योंकि आप मेरे को जल्दी पेमेंट कर रहे हो नौ महीने, मैं आपको इसका कुछ फायदा दूंगा। और मैं आपको वो फायदा कैसे दूंगा, वन एटी नाइन रुपीज का फायदा मिल रहा है। और उन्होंने कैलकुलेट किया तो ये सोलह परसेंट के आसपास था, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए आपके बिल का अमाउंट था एक्स, ठीक है, उस पे आपको डिस्काउंट कितना मिला, सोलह परसेंट, ठीक है, परंतु ये सोलह परसेंट पूरे एनम का था, पर एनम का है। क्या आपने पूरे एक साल पहले पेमेंट किया है? नहीं सर, हमने तो नौ महीने पहले किया है, तो नौ महीने का इंटरेस्ट मिलेगा, तो ये नौ महीने डिवाइड बाय ट्वेल्व ताकि आप उसको ईयरली बेसिस पे ला सके, ठीक है। और ऐसा करने पे आपको कितना मिल रहा है, वन एटी नाइन रुपीज, ठीक है। जो भी आपका बिल का अमाउंट था उस पे सोलह परसेंट डिस्काउंट मिला, लेकिन वो सोलह परसेंट पूरे साल का था, नौ महीने के लिए एडजस्ट करने के लिए नाइन बाय ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया। चलिए अब यहां पे फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, फोर वन जा फोर, और ये फोर ट्वेंटी फाइव जा हो जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी सर, ये हो जाएगा three x equal to one eighty nine into twenty five, ठीक है। एक्स की वैल्यू हो जाएगी one eighty nine into twenty five whole divide by three. अब ये थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा सिक्सटी थ्री। एक्स की वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी थ्री इंटू पच्चीस, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब देखो यहाँ पे कैसे आप स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। अभी मैंने पूरा मल्टीप्लाई नहीं किया फिर भी मैं कह सकता हूं कि मेरा आंसर यही आएगा। सर आपको कैसे पता? लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई करो, फाइव थ्री से कितना आया लास्ट में फिफ्टी, मतलब फाइव आया, मतलब इस आंसर के लास्ट में कितना आएगा, फाइव आएगा। तो यदि ऐसा एक ही ऑप्शन है जिसके लास्ट में फाइव आ रहा है, बाकी सब में अलग अलग वैल्यूज आ रही हैं, तो ये हमारा आंसर होने के प्रबल दावेदार है। एक बार फिर भी मल्टीप्लाई करके श्योर हो जाते हैं ताकि हमसे कुछ गलती ना हो जाए। फाइव थ्री जा फिफ्टीन, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी वन, और यहाँ पे टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, पांच छह और एक सात, तीन दो पांच, वन फाइव सेवन फाइव ही आएगा हमारा आंसर जो कि हमने मार्क किया है। कंप्यूटर जी से आग्रह कृपया हमारा आंसर वेरीफाई कर दे। हाँ एक मिनट रुको रुको रुको, अच्छा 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 अच्छा, देखो देखो ये एक्स की वैल्यू है वन फाइव सेवन फाइव, लेकिन किंतु परंतु भाई साहब इसमें डिस्काउंट भी तो जोड़ा जाएगा जो आपको पे करना था, तो इसमें आप डिस्काउंट जोड़ेंगे वन एट्टी नाइन, ये होगा हमारा बिल अमाउंट जो कि आंसर होगा वन सेवन सिक्स फोर ऐड करोगे तो देखो नौ पांच चौदह, आठ और आठ सोलह, पांच एक। सर ये क्या किया आपने समझ नहीं आया। देखो ये अमाउंट पे किया गया, ठीक है, अब आपको बताना था अमाउंट ऑफ द बिल, तो भाई साहब डिस्काउंट लगने के बाद आपने इतना पे किया ना, इसमें आपको डिस्काउंट असल में कितना पे करना था आपको वो बताना है। वो कैसे निकालोगे, असल कितना पे करना है? सर असल पे करना है वन सेवन सिक्स फोर, क्योंकि इस पे डिस्काउंट लगने के बाद फिर हमें इतने का पड़ेगा, कितने का, वन फाइव सेवन फाइव का। तो वन फाइव सेवन फाइव में आप पे कर रहे थे, लेकिन इसका असल का बिल अमाउंट कितना था उसको निकालने के लिए आपने क्या किया, आपने इंटरेस्ट को ऐड किया, जो कि आया आपका 1764 क्योंकि आप इंटरेस्ट पे नहीं कर रहे, है ना? तो लेकिन बिल में तो था ना वो, तो आपको बिल अमाउंट निकालना था, इसलिए वो जो वो जो इंटरेस्ट है या फिर जो डिस्काउंट है जो आपने पे नहीं किया वो भी ऐड किया जाता है। इतना आपने पे किया होगा 1575, ये आपका डिस्काउंट है और ये आपका बिल अमाउंट था, ठीक है। तो 1764 था। उसके बाद उसने बोला कि ठीक है आप मेरे को 189 रुपीज कम पे करना, जो कि 16% है आपके जो फाइनल पे कर रहे हो उसका, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे हमारे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक 8 क्या बोल रहा है आपसे कि a student multiplied a number by three instead of five by three, ठीक है। मान लो नंबर क्या था सर, नंबर को मान लेते हैं हम x, ठीक है। मल्टीप्लाई किससे कर दिया तो सर न्यू नंबर होना चाहिए था, न्यू नंबर होना चाहिए था फाइव बाय थ्री एक्स, ठीक है। अब उन्होंने रॉन्ग नंबर लगा दिया तो भाई रॉन्ग नंबर कितना हो जाएगा सर, रॉन्ग नंबर हो जाएगा थ्री एक्स, ठीक है। अब कितना परसेंट एरर है तो पहले ये निकालना पड़ेगा कि एरर की वैल्यू कितनी है। वो कैसे निकालोगे सर, जो जितना होना चाहिए था और जितना हो गया उन दोनों को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो भाई होना चाहिए था फाइव बाय थ्री एक्स, लेकिन हो गया थ्री एक्स, तो दोनों को माइनस करके आप गैप निकाल सकते हैं कि कितने से एरर हुआ है, ठीक है। थ्री थ्री जा हो जाएगा यहाँ पे नाइन, तो आपका आंसर होगा फोर, कितना आंसर होगा आपका सर, आंसर होगा four by three x if I am not wrong. क्यों भैया सर, एलसीएम होगा इंटू थ्री, तो यहाँ पे होगा नाइन माइनस फाइव, तो फोर बाय थ्री एक्स हो जाएगा आपका आंसर। चलिए तो फोर बाय थ्री एक्स का एरर है, ठीक है, किस पे सर, जो हमारा न्यू नंबर है उस पे। ये हुआ इंटू हंड्रेड, बिकॉज हमें परसेंटेज निकालना है। अब कैंसिल करेंगे आप, एक्स एक्स कैंसिल, थ्री क्योंकि डिनोमिनेटर में दोनों cancel, four by five into hundred करेंगे जब आप, तो आपका आंसर आएगा फाइव, यहाँ पे ट्वेंटी, फोर टू जा एट, एट्टी परसेंट आएगा आपका आंसर। तो ऑप्शन डी एट्टी करेक्ट होना चाहिए कि भाई अस्सी परसेंट का एरर है। एक बार कंप्यूटर जिसे डिस्कस कर लेते हैं, उनका आंसर भी आ रहा है ऑप्शन डी, मतलब हमने सही सॉल्व किया है। हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे अगले प्रश्न की ओर। सवाल क्रमांक नौ, आपको निकालना है कंपाउंडेड रेशियो। कंपाउंडेड रेशियो क्या होता है सर, तीनों रेशियोज को मिला देंगे तो two by three into six by eleven into eleven by two, बस ये हो गया कंपाउंड रेशियो का सिंपल फॉर्मूला। क्या होता है कंपाउंडेड रेशियो, सारे रेशियोज को मिला दीजिए, 11 से 11 कैंसिल, 2 से 2 कैंसिल, 3 1 जा, यहाँ पे 3 2 जा, तो आपका आंसर आएगा टू इज टू वन। अच्छा कॉन्सेप्ट है, स्कोरिंग है, लेकिन कई बार इंसान भूल जाता है कंपाउंड इंटरेस्ट में, कंपाउंडेड रेशियो में करना क्या है। जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट में हर बार साल से साल मल्टीप्लाई होते रहता है, वैसे यहाँ पे भी चीजें मल्टीप्लाई होंगी, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। Option B two is to one correct है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न सवाल क्रमांक दस है हमारा, उसके पहले स्क्रीन क्लियर। सवाल क्रमांक दस क्या बोल रहा है, if Anil had sold A stereo for rupees six thousand, he would have made a profit of twenty percent. इसका मतलब क्या है, यदि अनिल ने एक स्टीरियो 6000 का बेचा होता तो उन्हें 20% का प्रॉफिट होता। मेरा आपसे सीधा सवाल, ये 6000 कॉस्ट प्राइस है या सेलिंग प्राइस है? ठीक है सर, सवाल में लिखा है हैड सोल्ड, मतलब इस अमाउंट पे बेचा होता तो बेचने वाली दाम को आप सेलिंग प्राइस बोलते, तो सेलिंग प्राइस है 6000। ठीक है, अगर 6000 में बिकता तो प्रॉफिट होता 20%, तो क्या हम कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं? यस सर, कैसे सर? कॉस्ट प्राइस को मान लेते हैं एक्स, उसमें आप जोड़ेंगे 20% प्रॉफिट, तो प्रॉफिट और 20% किसका? कॉस्ट प्राइस का, और इनको जोड़ने पे आ रहा है आपका उत्तर 6000। चलिए अब सॉल्व करेंगे इसको, तो ये x plus twenty percent of x कितना हो जाएगा? सो 20 को आप लिखते हैं 20 परसेंट, तो 20 अपॉन 100, अगर मैं इसको अच्छे से नीटली लिखूं तो 20 upon 100 into x is equals to six thousand. चलिए फटाफट सॉल्व करेंगे, 0 से 0 कैंसिल, 2 1 जा 2 5 जा, ये 5x हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे हम लेंगे एलसीएम प्लस x हो जाएगा क्योंकि ऊपर सब कुछ कैंसिल हो गया, नीचे आ जाएगा 5 इज इक्वल्स टू छह हजार। इसको सॉल्व करेंगे, सिक्स एक्स इक्वल टू नीचे का जो 5 है वो अकेले बोर हो जाएगा तो उसको यहाँ मल्टीप्लाई करने भेज देंगे, x की वैल्यू हो जाएगी छह हजार इंटू पांच होल डिवाइड बाय छह। सॉल्व करने पे आपका आंसर आएगा, कैंसिल वैंसल करने के बाद पांच हजार रुपए क्या है, कॉस्ट प्राइस है। चलिए कॉस्ट प्राइस आ गई, अब अगला पार्ट पढ़ लेते हैं क्योंकि पहले पार्ट से हमने जो जो हमारे लिए हमारे पक्ष में था वो सब हम निकाल चुके हैं। अब दूसरा part, he sold it for 40% loss. Loss कितना है अब उनको सर? लॉस का परसेंट है 40। क्या हम लॉस का अमाउंट निकाल सकते हैं? जी हाँ सर, कैसे सर? 40% यहां पे लगता है पेन में इंक समाप्ति की घोषणा, तो 40 अपॉन यहाँ पे इंक वापसी आ गई है, बहुत बढ़िया। 40 अपॉन 100 ये हो गया परसेंटेज, इंटू करेंगे आप आपका कॉस्ट प्राइस ताकि आप निकाल सकें कितना लॉस हुआ है। अब इसको सॉल्व करना तो हमारे लिए बहुत आसान है, शून्य से शून्य जितने कैंसिल हो गए, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो आपका लॉस हो जाएगा 2000 का। अब अगर लॉस है 2000 का, कॉस्ट प्राइस है आपकी 5000, तो अब सेलिंग प्राइस निकालना आपके लिए आसान सा चीज होना चाहिए क्योंकि लॉस होता है तो सेलिंग प्राइस कैसे आती है सर? कॉस्ट प्राइस से माइनस करने के बाद, तो माइनस करने पे सेलिंग प्राइस आ गई तीन हजार रुपए, जो कि होना चाहिए ऑप्शन सी। अब इसी के साथ हम करेंगे यहाँ पे स्क्रीन को क्लियर और एक बार और देख लेते हैं हमारा आंसर कितना आ रहा है कंप्यूटर जी के हिसाब से, तो वो आ रहा है ऑप्शन सी दैट इज तीन हज़ार होना चाहिए हमारे इस प्रश्न का उत्तर। क्या आपको यह समझ में आया? यस सर, आसान था। जी सर। इसी के साथ हम बढ़ेंगे हमारे अगले अंतराल की तरफ, जो कि आपके लिए है बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी which is about Magnet Brains की वेबसाइट। ये जानकारी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हमें पता लगा है कि हमारे Magnet Brains के यूट्यूब पे 22,000 से ज्यादा वीडियोस हैं। तो आपके काम के वीडियोस कहीं गुम ना जाएं, ये चिंता हमेशा हमें बनी रहती है। इसलिए हम क्या करते हैं, हमने हमारी वेबसाइट पे आपके काम के वीडियोस अलग अलग टैब्स में डाल दिए ताकि आप अपनी जरूरत के हिसाब से उस टैब को खोलकर अपनी पढ़ाई कर सकें। उदाहरण के तौर पे आपको ntse पढ़ना है तो ntse का टैब खोलिए, कुछ इस तरीके से सब्जेक्ट वाइज आपको पार्टीशन मिल जाता है जहां पे आप हर एक सब्जेक्ट की तैयारी आसानी से कर सकते हैं। बस आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उसके लिए वॉच now के टैब पे क्लिक कीजिए। आगे बढ़ेंगे आप तो हर एक चैप्टर के अंदर हमने कितने सेशंस हैं, कितने चैप्टर्स ऐड किए, वो सब हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। उदाहरण के तौर पे फर्स्ट चैप्टर में हमारे 20 लेक्चर्स कुछ थे तो यहाँ 17 अपलोडेड हैं और भी अपलोड हो गए होंगे, रेगुलरली अपडेट होता रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए 22 लेक्चर्स, इनफैक्ट हर एक का ड्यूरेशन कैसे देखना है आपको, बस यहाँ पे वॉच now के टैब पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वो करेंगे ऑटोमेटिकली आपके लिए हमारे इस तरीके से चैनल के वीडियोस खुल जाते हैं, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के, बिना किसी ऑडियो का नोटिफिकेशन के, बिना किसी डिस्टर्बेंस के। तो एकदम आप पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर दे सकते हैं हमारे साथ, ठीक है। And with this we come to the end of our DPQ session. तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने ntse की तैयारी की, सैट की Stage 1 की, जहां पे हम DPQ sheet 2 की समस्याओं का समाधान देख रहे थे। 10 सवाल थे, हमने बड़ी जल्दी से उन्हें सॉल्व कर दिया। आपको ये सारे सॉल्व सवाल हो गए होंगे, अब आपसे खत्म, ऐसी मेरी आशा है। एक छोटा सा होमवर्क आपके लिए, प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड यस वीडियो को शेयर जरूर करें एंड ntse की तैयारी रेगुलरली करते रहें। प्लीज ऑन वीक डेज, ऐसा नहीं करना है कि रोज नहीं पढ़ रहे हैं, कभी-कभी पढ़ रहे हैं, उससे आपका नुकसान हो सकता है, क्योंकि जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपका अच्छा स्कोर आएगा। बाकी तो अपना ख्याल रखें, अच्छे से मेहनत करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon.